C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक दस। हमदर्दी। सफ़ा पिचासी। Tehni पे किसी शजर की तन्हा। Bulbul था कोई उदास बैठा। कहता था कि रात सर पे आई। उड़ने चुगने में दिन गुजारा। पहुंचूं किस तरह Aashiya तक, हर चीज़ पे छा गया Andhera. सुन के Bulbul की आहोजारी Jugnu कोई पास ही से बोला, सफा छियासी। हाजिर हूँ Madad को जानो दिल से। कीड़ा हूँ अगरचे मैं जरा सा। क्या गम है जो रात है अंधेरी। मैं Raah में Roshni करूँगा। अल्लाह ने दी है मुझको Mashaaal. चमका के मुझे diya बनाया। है लोग वही जहाँ में अच्छे। आते हैं जो काम दूसरों के। शायर अल्लामा इकबाल। सफ़ा सत्तासी। मश्क। पढ़िए और समझिए। शजर, पेड़, दरख्त, Aashiya, घोंसला, घर, आहोजारी, रोना, चिल्लाना, जहाँ, दुनिया, तन्हा, अकेला, Mashaaal, चिराग। सोचिए और बताइए। एक, Bulbul कहाँ बैठा था? खाली जगह। दो, Bulbul ने दिन कहाँ गुजारा? खाली जगह। सफ़ा अट्ठासी। तीन, Jugnu ने Bulbul को किस तरह मदद करने के लिए कहा? खाली जगह। चार, अच्छे लोग कौन कहलाते हैं? पाँच, आप किस तरह दूसरों की मदद करते हैं? खाली जगहों में सही लफ्ज लिखिए। एक, कहता था कि खाली जगह सर पे आई, उड़ने चुगने में खाली जगह गुजारा। दो, सुन के खाली जगह की आहोजारी खाली जगह कोई पास ही से बोला। तीन, क्या है जो रात है खाली जगह, मैं Raah में खाली जगह करूँगा। सफ़ा नवासी। चार, अल्लाह ने दी है मुझको खाली जगह खाली जगह के मुझे diya बनाया। पाँच, हैं खाली जगह वही जहाँ में अच्छे आते हैं जो खाली जगह दूसरों के। मिसाल के मुताबिक दिए हुए अल्फाज के मुतजाद लिखिए। Raat, Din, गम, खाली जगह, Andhera, खाली जगह, उदास, खाली जगह, पास, खाली जगह, हाजिर, खाली जगह। दिए हुए अल्फाज को उलटकर मिसाल के मुताबिक नया लफ्ज बनाइए। मिसाल, उदास, सादा, रात, खाली जगह, सर्द, खाली जगह, राम, खाली जगह, रेत, खाली जगह। असातिज़ा के लिए हिदायात। नज्म को ऑडियो में सुनवाने के लिए मवाक़े और माहौल फराहम करवाए जा सकते हैं। नज्म के मरकज़ी ख़याल पर गुफ्तगू करवाई जा सकती है। सफ़ा नब्बे। नीचे दी गई तस्वीरों को देखिए और उन पर दो दो जुमले लिखिए। यहाँ इस सफ़े पर पाँच तस्वीरें दी गई हैं। Bulbul, Jugnu, दरख्त, Mashaaal, diya. सफ़ा इक्यानवे। कीजिए। नीचे दिए गए जदवल में परिंदों के नाम तलाश कीजिए। Bulbul, चकोर, कबूतर, तोता, मोर, मैना, तीतर, फाख्ता। यहाँ एक टेबल दी गई है जिसमें आठ कॉलम हैं। पहले कॉलम के हुरूफ ते, छोटी ये, ते, रे, लाम, मीम, वाव, तोए। दूसरे कॉलम में दिए गए हुरूफ चे, जीम, तोए, खे, लाम, काफ, नून, फे। तीसरे कॉलम में दिए गए हुरूफ काफ, बे, लाम, वाव, गाफ, बे, अलिफ, अलिफ। चौथे कॉलम में दिए गए हुरूफ वाव, नून, लाम, अलिफ, लाम, तोए, छोटी है, खे। पांचवें कॉलम में दिए गए हुरूफ रे, जीम, काफ, बे, वाव, ते, रे, ते। छठे कॉलम में दिए गए हुरूफ बे, टे, छोटी ये, तोए, लाम, रे, वाव, छोटी हे। सातवें कॉलम में दिए गए हुरूफ। मीम, छोटी ये, नून, अलिफ, शीन, लाम, मीम, तोए। आठवें कॉलम में दिए गए हुरूफ। नून, बे, नून, खे, ते, छोटी ये, नून, काफ। इस सफ़े पर एक जदवल दिखाया गया है जिसमें आठ कॉलम हैं। पहले कॉलम में ऊपर से नीचे की तरफ दिए गए हुरूफ। मिसाल के तौर पर इस जदवल में बे, लाम, बे, लाम से Bulbul बनाकर दिखाया गया है। सफ़ा बयानवे। सही जुमलों पर सही का और गलत पर गलत का निशान लगाइए। एक, Jugnu दिन में चमकता है। खाली जगह। दो, Bulbul पेड़ पर खुश बैठा था। खाली जगह। तीन, Jugnu ने Bulbul की मदद की। खाली जगह। चार, अच्छे लोग हमेशा दूसरों के काम आते हैं। खाली जगह। पाँच, अल्लाह ने Jugnu को Roshni दी है। खाली जगह। बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए। शजर, खाली जगह। Aashiya, खाली जगह। तन्हा, खाली जगह। कीड़ा, खाली जगह। Mashaaal, खाली जगह। सफ़ा तिरानवे। नीचे दी गई तस्वीर को देखिए। इसको देखने के बाद आपके दिल में जो ख्याल आए उसे लिखिए। इस सफ़े पर सरसब्ज बाग की एक तस्वीर दिखाई गई है। लतीफ़ा या चुटकुला। उस्ताद पीडब्ल्यूडी का फुल फॉर्म क्या है? शागिर्द, पकौड़ों वाली दुकान। पहेली, हरी है मन भरी है, लाल मोती जड़ी है, राजा जी के बाग में दोशाला ओढ़े खड़ी है।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। यह किताब C I E T N C E R T New Delhi Bharat के ज़रिए पेश की गई।